आज की हैप्पीनेस कहानी है शरीर का घमंड। इस कहानी का उद्देश्य विद्यार्थियों का ध्यान इस बात पर जाए कि रूप व धन से अधिक महत्व उपयोगिता का है। उपयोगी हुए बिना रूप धन का कोई महत्व नहीं है। आइए पढ़ते हैं कहानी। एक महान राजा अपने गुरु का काफ़ी सम्मान करते थे। राजा शरीर से बहुत सुंदर थे और उनका चेहरा हमेशा चमकता रहता था। गुरु के चेहरे पर बचपन से ही कुछ दाग थे, जिसकी वजह से उनका चेहरा इतना आकर्षक नहीं था। लेकिन उनका ज्ञान और उनकी सूझबूझ से राजा अपना काम हमेशा कुशलतापूर्वक कर पाते थे। राजा के मन में अपने शरीर को लेकर श्रेष्ठता की भाव घर करने लगी थी। एक बार राजा ने मजाक के स्वर में अपने गुरु से कह दिया, गुरुवर, मैं आपकी समझ और चतुरता का बहुत सम्मान करता हूँ। आपसे ज़्यादा विद्यमान विद्वान मैंने आज तक कोई नहीं देखा। लेकिन अच्छा होता अगर प्रकृति ने आपको सुंदर रूप भी दिया होता। गुरु ने जान लिया कि राजा को अपने सौंदर्य पर घमंड हो गया है और वे सौंदर्य के सामने विद्या को तुच्छ समझने लगे हैं। पर वह उस समय चुप रह गए। थोड़ी देर बाद राजा से विदा लेकर अपने घर आ गए। अगले दिन उन्होंने दरबार में राजा के आने से पहले सेवक से कहकर एक मिट्टी का घड़ा और एक सोने का घड़ा रखवा दिया। दोनों घड़ों में शुद्ध जल भरवा दिया। समय से राजा आए और जनता का कामकाज शुरू हुआ। थोड़ी देर में राजा को प्यास लगी तो गुरु के आदेश अनुसार उन्होंने सोने के घड़े का पानी पेश किया। पानी का स्वाद बिगड़ा हुआ था। राजा ने पूछा, ये कैसा पानी है? इतना गर्म क्यों है? तुरंत ही गुरु के इशारे पर सेवक ने उन्हें मिट्टी के घड़े से पानी दिया। गुरु ने पूछा, महाराज, यह पानी पीकर देखें, क्या ये ठीक है? इस बार राजा पानी पीकर संतुष्ट हुआ। उन्होंने पूछा, वह कैसा पानी था और मुझे क्यों दिया गया? गुरु बोले, महाराज, वह सोने के घड़े का पानी था। हमने सोचा मिट्टी के कुरूप घड़े की जगह सोने के सुंदर घड़े का पानी आपको ज़्यादा अच्छा लगेगा। राजा को तुरंत बात समझ में आ गई। उन्हें जवाब मिल चुका था। मुझे लगता है ये कहानी आपको बहुत अच्छी लगी होगी। आइए चिंतन के लिए कुछ प्रश्न करते हैं। आप सुंदर दिखना चाहते हैं या सुंदर होना चाहते हैं? ये बहुत ही सुंदर क्वेश्चन है। इसको आप अपने परिजनों, बहन भाई के साथ चर्चा करें। सुंदर दिखना चाहते हैं तो क्यों? सुंदर बनना चाहते हैं तो क्यों? ऐसा कैसे होगा? बहुत ही अति सुंदर प्रश्न है दोनों के दोनों, और आप अपने परिजनों, भाई बहन, सगे संबंधियों के साथ इन प्रश्नों की चर्चा करके अपने नतीजे पर पहुँचें। धन्यवाद।